पाँच दिन पहले Sandeep Maheshwari ने Big Scam Exposed टॉपिक पर वीडियो बनाया था, दो दिन पहले मैंने उसको देखा था। तो गाइज आखिर ये सिंपल past tense और परफेक्ट past tense में एग्जैक्टली डिफरेंस क्या है, english स्पीकिंग में कब ये यूज किया जाता है, तो वीडियो के एंड तक बने रहना। आज हम देखने वाले हैं past perfect tense को किस तरह से प्रैक्टिकल लाइफ में यूज किया जाता है। So without wasting our time let's get started. So basically guys आज हम बात करने वाले हैं इस 41 डे में किसकी, तो past perfect tense की। अब ये जो टेंस है past perfect tense, इसको शुरू करने से पहले मैं ये देखूंगा कि प्रैक्टिकल इसका कंसेप्ट क्या है, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिकल कंसेप्ट किसी भी टॉपिक का नहीं समझोगे तब तक आपको ये परफेक्ट past tense समझ में आने वाला नहीं है, दुनिया का कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आने वाला है। तो गाइस ये प्रैक्टिकल कंसेप्ट कहता क्या है, तो आपने जो स्कूल में पढ़ा था ता था ती थी ते थे, simple past tense, past perfect tense, no no ऐसा ऐसा सब जो पढ़ा है सब दिमाग में से निकाल दो, ये सारा का सारा कचरा आप दिमाग में से निकाल दो गाइस। आप एकदम शून्य होकर बैठो, आप एकदम शांत होकर इस वीडियो के एंड तक बने रहना। मैं आपको बहुत ही ईजी लैंग्वेज में बताने वाला हूँ प्रैक्टिकल कंसेप्ट क्या है। तो गाइस प्रैक्टिकल कंसेप्ट मैंने लिखा हुआ है, दो यूज है इसके past perfect tense के, दो प्रैक्टिकल कंसेप्ट है। नॉर्मली क्या कहता है कि जब आप बात करते हो किसी बिफोर द टाइम की, क्या before the time when you are talking about, it means what, मतलब किसी समय के पहले की बात कर रहे हो, तब आता है past perfect tense. For example पांच दिन पहले मैंने उसको देखा था, तो यहाँ पे पांच दिन पहले यानी बिफोर द टाइम बात कर रहे हो आप, किसी समय से पहले की, तो क्या आएगा past perfect tense. Sandeep Maheshwari ने पांच दिन पहले वीडियो बनाया था बिग स्कैम टॉपिक पर, मतलब कहाँ किसकी बात हो रही है, पांच दिन पहले की। तो जब किसी समय से पहले की बात करते हो तो इसमें कौन सा टेंस आता है, past perfect tense, राइट। 2015 से पहले मैंने एडमिशन लिया था, 2010 के पहले वो दुबई गया था। तो ये सारे जो सेंटेंस है जिसमें किसी समय से पहले की बात की जाती है वो सारे किस में बनेंगे, past perfect tense में। ये था इसका पहला यूज। दूसरा एक ऑल्टरनेट यूज भी है जो भी बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, वो क्या है, ये बोलता है only one sentence in past. मतलब जब आपको कोई पास्ट के बारे में एक सेंटेंस बोल के चुप हो जाना है, मतलब पास्ट में आप एक से ज्यादा सेंटेंस नहीं बता रहे हो, खाली आप एक सेंटेंस बोल रहे हो, तब भी क्या आएगा, past perfect tense. For example मान लो मैं अपने फ्रेंड से बातें कर रहा हूं और मैंने बोला आ, कि मैं जनवरी में सूरत गया था, बस इतना बोल के चुप हो गया। तो मैंने क्या बोला, only one sentence in past, right. मतलब पास्ट का कोई भी एक सेंटेंस ऑफ पास्ट या इन पास्ट बोल के अगर चुप होना तो भी क्या आएगा, past perfect tense. अगर मुझे बोलना है, मान लो मुझे बोलना है कि इस मार्कर को किसने ली थी, ये मार्कर किसने ली थी, बस इतना ही बोल के मैं चुप हो जा रहा हूं। मतलब एक ही सेंटेंस बोला ना मैंने पास्ट का, तो भी क्या आएगा, past perfect tense. तो गाइस सिंपल पास्ट और past perfect में ये भी एक छोटा सा डिफरेंस है। अगर आप पास्ट के बारे में एक से ज़्यादा सेंटेंस बोलने बोलना चाहते हो तो वो सिंपल पास्ट में बोलोगे सारे सेंटेंस वर्ब का सेकंड फॉर्म लगा के। लेकिन आप पास्ट के बारे में खाली एक ही सेंटेंस बोलना चाहते हो तो वो past perfect tense में बनेगा, राइट। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे बोलना है कि दो हज़ार पंद्रह में वो दुबई गया था, बस मैं इतना बोल के चुप हो गया, तो एक ही सेंटेंस मैंने बोला तो वो क्या बनेगा, past perfect tense. लेकिन मुझे बहुत सारे सेंटेंस बोलने हैं कि वो 2015 में दुबई गया, फिर उसने वहाँ पे बुर्ज खलीफा देखा, उसने वहाँ पे कई सेलिब्रिटी से विजिट की, उसने वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लोर किया। अब मैंने क्या किया, पास्ट के बारे में नॉन स्टॉप एक से ज़्यादा सेंटेंस बोले, तो ये सारे के सारे सेंटेंस किसमें बनेंगे, सिंपल past tense में। तो ये था गाइस सिंपल past tense और past perfect tense के बीच का सबसे बड़ा डिफरेंस। तो I hope guys आपको ये past perfect tense का प्रैक्टिकल कंसेप्ट समझ में आया होगा। तो इसके दो कंसेप्ट आपको याद रखना है, राइट। अब हम बात करते हैं इसका फॉर्मूला कैसे बना है, किस तरह से याद रखना है। एक्चुअली याद तो करना ही नहीं है, आपको फॉर्मूला समझना है, समझना है। जब तक समझोगे नहीं तब तक दिमाग में घुसेगा नहीं, तो आपको समझना है। अब हम बात करते हैं इसके वैरायटी ऑफ सेंटेंसेस की, positive sentence, negative, interrogative and W H interrogative. So आइए अब हम देखते हैं पॉजिटिव सेंटेंस। तो पॉजिटिव सेंटेंस स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ। तो हिंट क्या है गाइस, मैंने कल आपको बताया था प्रेजेंट perfect tense में कि कोई भी perfect tense जब बनाते हो ना आप, तो हमेशा क्या लगता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक उसी तरह जिस तरह प्रेजेंट perfect tense में क्या लगता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब प्रेजेंट perfect tense में हमने क्या लिया था कल, तो हमने लिया था हैज हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। लेकिन इसमें तो भाई सिंपल ही है, क्या आएगा, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या आने वाला है, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, दैट्स इट। चाहे एक वचन हो तो भी हैड आएगा, बहुवचन हो तो भी हैड आएगा, कोई टेंशन नहीं है। कोई भी सब्जेक्ट हो, I we you they he she it name, कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको हमेशा हेड लेना है। ओके, तो पॉजिटिव में मैंने यही लिखा, देखो सबसे पहले क्या लिखा, सब्जेक्ट, फिर हैड, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट एंड एक्सेट्रा। ये इसका फॉर्मूला गाइस। तो आपको इतना सा याद रखना है हिंट। अब हम एक लाइव एग्जाम्पल सॉल्व करके देखते हैं। Sandeep Maheshwari ने पांच दिन पहले वीडियो बनाया था, तो ध्यान से सुनना, इसमें बात किसकी हो रही है, सब्जेक्ट क्या है, तो Sandeep Maheshwari. तो मैं लिखूंगा Sandeep Maheshwari, right, Sandeep Maheshwari ji. You know guys, he is a very reputable person, you know, reputed person in, not in India actually, but all over the world. आप में से शायद सब लोग इनको जानते होंगे, इनको ऐसा कोई इंसान नहीं जो इनको शायद नहीं जानता होगा। He is the best idol for students as well and for everybody actually. So Sandeep Maheshwari, अब सब्जेक्ट मैंने लिख लिया, अब मुझे क्या लिखना है, हेड, कंपलसरी हेड लिख ही देना है, तो मैं लिखूंगा हेड। फिर क्या है आपका थर्ड फॉर्म, बनाया था, बनाया था, मेक अ वीडियो या मेड अ वीडियो, तो थर्ड फॉर्म आएगा made. Sandeep Maheshwari had made a video, एक वीडियो बनाया था, राइट। हो सकता है गाइज आपको वहां का दिख रहा ना हो, लेकिन आप समझना। Sandeep Maheshwari had made a video पांच दिन पहले, तो मैं क्या लिखूंगा, बिफोर फाइव डेज। बस बन गया मेरा sentence. So Sandeep Maheshwari had made a video before five days. Made की जगह पे क्रिएटेड अ वीडियो भी बना सकता हूं मैं। Sandeep Maheshwari had created a video before five days on big scam exposed, right. One more example, अगर मुझे बोलना है कि 2015 में वो दुबई गया था, तो वो यानी ही हैड गया, गो, गो का थर्ड फॉर्म क्या होता है, गॉन, तो he had gone to Dubai in 2015। तो ये था इसका पॉजिटिव सेंटेंस। अब हम बात करेंगे अगर इसको वाक्य को नेगेटिव बनाना हो तो क्या करना है। तो गाइस नेगेटिव बनाते समय ब्रह्मास्त्र हमारे पास है, क्या है कि भाई साहब पहला, दूसरा और तीसरे नंबर पे नॉट लिखने से वाक्य हमारा नेगेटिव बन जाता है। तो सब्जेक्ट, हेड और तीसरे नंबर पे नॉट लिख लिया तो वाक्य नेगेटिव बन जाएगा। अगर मुझे बोलना है आ, दो दिन पहले उसने होमवर्क नहीं किया था, तो मैं क्या लिखूंगा, ही हैड, करना यानी do, do का third form done, he had not done homework before four days. तो ये था गाइस इसका छोटा सा नेगेटिव सेंटेंस। तो इस तरह से पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटेंसेस बनाए जाते हैं। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, past perfect tense में आखिर क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। तो ऑफकोर्स पहला क्वेश्चन इंट्रोगेटिव पूछा जाएगा। दूसरा जो पूछने का तरीका है वो क्या है, डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव यानी हाँ ना में जब आपको जवाब चाहिए तो आप इंट्रोगेटिव क्वेश्चन पूछते हो। तो उसमें क्या करते हो आप, आप हेड को आगे ला देते हो और सब्जेक्ट को ले जाते हो पीछे, that's it. एक लाइव एग्जांपल सॉल्व करके देखते हैं। क्या आपने 2014 के पहले एडमिशन लिया था? आपके टीचर्स ने कई बार पूछा होगा नहीं, क्या आपने 2014 से पहले एडमिशन लिया था? अब देखो इसका जवाब आप मुझे या तो हाँ में दोगे कि हाँ सर, अगर नहीं लिया था तो क्या बोलोगे, नहीं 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 सर, नहीं नहीं ना। तो जब आपका जवाब यस या नो में देने जैसा लगता है तो वो क्वेश्चन कौन से कहलाते हैं, तो वो कहलाते हैं इंट्रोगेटिव क्वेश्चन। अब इंट्रोगेटिव क्वेश्चन में हम हेड को ले जाते हैं आगे और सब्जेक्ट को ले जाते हैं पीछे, that's it. और बाकी जैसा है वैसा का वैसा, अब आपका थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट एक्सेट्रा। तो ये कैसे बनेगा, तो आगे क्या लिखना है मुझे गाइज, इंट्रोगेटिव क्वेश्चन में हेड, हेल्पिंग वर्ब को लाऊंगा मैं आगे, हेड, सब्जेक्ट क्या है आपने यानी कि यू, फिर आपका थर्ड फॉर्म क्या है, लिया था, लेना यानी टेक, थर्ड फॉर्म क्या होगा, टुक ना गाइस, वो होता है सेकेंड फॉर्म में took, take, took, taken, taken third form में। हैड यू टेकन, क्या लिया था गाइस, क्या लेने की बात हो रही है, तो एडमिशन, तो had you taken admission, right, had you taken admission, that's it. तो गाइस Had you taken admission, okay, कब कब गाइस? 2014 के पहले, तो मैं लिखूंगा before 2014। So had you taken admission before 2014, right guys? इसमें आप स्पेलिंग का थोड़ा आगे पीछे हो रहा है, राइट? आप देख लेना ए डबल डी या ए डबल डी है या ए ओनली डी है, इज इट क्लियर? ओके, तो इंट्रोगेटिव क्वेश्चन कैसे बनता है, तो हम हेल्पिंग वर्ब को आगे लाते हैं। वन मोर एग्जाम्पल, अगर मुझे बोलना है आपको क्या आपने कल का वीडियो देखा था, तो देखो एक सेंटेंस बोल के चुप हो गया मैं, मतलब only one sentence of past. तो ये सेकंड कंसेप्ट है, इसलिए ये भी कौन से टेंस में बनेगा, past perfect tense में। तो क्या आपने कल का वीडियो देखा था, तो मैं लिखूंगा had you seen yesterday's video, या फिर हैड you seen या वॉच्ड द वीडियो यस्टरडे। तो इस तरह से कौन से क्वेश्चन बनाए जाते हैं, तो इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं इंट्रोगेटिव क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव क्वेश्चन कैसे बनते हैं। तो गाइस ये नाम से ही बहुत क्लियर हो जाता है कि इंट्रोगेटिव के आगे क्या लगाना आपको, डब्ल्यू एच वर्ड, जो कि हमने लगा दिया है। डब्ल्यू एच पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट कर दो इंट्रोगेटिव का फॉर्मूला, आगे खाली क्या ऐड करना है, डब्ल्यू एच वर्ड। इसका भी एक एग्जांपल सॉल्व करके देखते हैं ताकि ये जो टॉपिक है ना एकदम मक्खन की तरह क्लियर हो जाए आपको, एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए। दो दिन पहले आप कहाँ गए थे, ये सेंटेंस ऑफ कोर्स आपको कभी कहीं ना बार पेरेंट्स पूछते होंगे, माँ बाप पूछते होंगे, या you know या टीचर्स बोलते हैं कि दो दिन पहले आप क्यों नहीं आए थे, दो दिन पहले आप कहाँ गए थे। तो गाइस कहाँ गए थे डब्ल्यू एच वर्ड है, कहाँ को english में क्या बोलोगे, तो आप लिखोगे वेयर। वेयर का मतलब क्या होता है, कहाँ। तो सबसे पहले मुझे डब्ल्यू एच वर्ड लिखना है वेयर, तो मैं लिखूंगा गाइस डब्ल्यू एच वर्ड सबसे पहले। उसके बाद मुझे क्या लिखना है, हैड, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे क्या, वेयर हैड। सिंपल, देखो एज इट इज जा रहा हूँ मैं। आप में से कई लोग क्या गलती करते हैं, हिंदी का सेंटेंस जब english में ट्रांसलेट करते हैं ना, तो हिंदी को पढ़ के ट्रांसलेट करते हैं। अरे भाई साहब ऐसा नहीं है, हिंदी में जिस तरह से वर्ड लिखे ऐसे ट्रांसलेट नहीं करना है, आपको फॉर्मूला की हेल्प लेनी है, ये जो कंसेप्ट समझा रहा हूँ इसकी हेल्प लेनी है, और ये जो बोलता है वो करना है, हिंदी का सेंटेंस बोलता है वो नहीं करना है। जैसे देखो मैंने डब्ल्यू एच वर्ड लिखना था तो मैंने डब्ल्यू एच वर्ड लिखा, फिर यहाँ पे नहीं देखने का, फिर यहाँ पे ही देखने का, डब्ल्यू एच के बाद क्या लिखना है, हैड, तो देखो मैंने ले जाके हैड रख दिया। फिर कहाँ ढूंढूंगा सेंटेंस, हिंदी में ढूंढूंगा क्या लिखूं, तो हिंदी में नहीं ढूंढना है, मुझे वापस आना है फॉर्मूला में, देखना है क्या लिखना है, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट क्या है इसमें मैं ढूंढूंगा, तो सब्जेक्ट क्या है इसका वन मैं ढूंढूंगा, किसकी बात हो रही है आपकी, तो क्या लिखूंगा यू, वेयर हैड यू. फिर क्या लिखना है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, काम क्या, गए थे, गए थे या नहीं, गो का थर्ड फॉर्म गॉन। फिर कहा दो दिन पहले, तो मैं लिखूंगा बिफोर टू डेज।
तो मेरा सेंटेंस बन के आएगा where had you gone before two days, right. आप uh, 2014 से पहले क्यों लाइक uh, क्यों कनाडा गए थे? आप 2014 से पहले कनाडा क्यों गए थे? तो why had you gone to Canada before 2014। So guys, ये था हमारा past perfect tense और इसका प्रैक्टिकल यूज मैंने और प्रैक्टिकल कंसेप्ट समझा दिया है आपको। दोनों कंसेप्ट याद रखने हैं गाइज, नोटबुक में लिख लेना अच्छे से, right. I hope guys past perfect tense को लेकर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। स्टिल अभी भी और फिर भी अगर आपको किसी टॉपिक में या इसमें कोई भी डाउट रहता है, कोई सेंटेंस में डाउट रहता है, तो आप मुझे कमेंट में, comment box में कमेंट करके पूछ सकते हो गाइज, मैं बहुत ही जल्दी रिप्लाई दूंगा। और अगर आप सोशल मीडिया यूज़ करते हो लाइक फेसबुक और इंस्टा, तो we are also available on Facebook as well, तो आप मुझे फेसबुक में भी गाइज पूछ सकते हो question. So till then keep learning and keep sharing. Thank you.